टॉपिक मैं सब जानता हूँ मुझे ट्रेनिंग की क्या जरुवत जवाब दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बहुत ही महतुर्पूर टॉपिक पर बात करने वाले हैं तो कृप्या करके वीडियो में अंतक बने रहें ताकि कोई भी जरुरी पॉइंट मिस नहो सके दोस्तो बहुत से लोग इस बिजनेस में आते हैं जिसमें से ज़्यादा तर लोग ट्रेनिंग और सेमिनार एक बार दो बार अटेंड करते हैं फिर अपने आपको ज़्यादा हुंस्यार समझने लगते हैं और ट्रेनिंग सेमिनार अटेंड का नब बंद कर देते हैं उनका कहना होता है कि जैसे एक ही चीज बार-बार बतायाता है मेरे लोग ट्रेनिंग में नहीं आते या मेरा बिजनेश नहीं चल रहा मैं अकेला आकर क्या करूँगा मुझे सब कुछ आता है मुझे ट्रेनिंग सेमिनार की क्या जरुआता है इतियादी सेंटे जो उनको सफ़ल होने से रोकता है जिन लोगों का बिन्नेश अच्छा खासा चल रहा है और ट्रेनिंग मिटिंग अटेन्ड नहीं कर रहें उन को इस बिजनेस में कुछ दूरी तक पहुचा तो देती है पर डाम यह होता है कि कुछ समय बाद उनकी टीम तुटने लगती है थोड़ा थोड़ा प्रॉब्लम बड़ी समस्यम बदल जाता है अचानक से उनका बिजनेस डाउन फान में जाने लगता है जिसके कारड वह तूर जाता है और यही उसके बिजनेस का छोड़ने का कारड बन जाता है जिस प्रकास से आप अपने बाई क्या कार को बिना सर्विसिंग कराए सालों साल तक नहीं चला सकते बाई क्या कार के पुराने पार्ट को समय समय पर बदल कर नए पार्ट लगाने परते हैं इससे उसकी लाइब बढ़ जाती है इसी प्रकास से इस बीजनेट में हमारी पूरानी आदतों को त्याकर अच्छी आदते अपनानी होगी और अपने नौलेज को समय के नुशार से अपडेट करना पड़ेगा ताकि इस बीजनेट में निरनतर सफलता प्राप्त कर सके ट्रेनिंग और से ट्रेनिंग में आकर क्या करूंगा तो उन लोगों को मैं कहना चाहूंगा कि आपका बीजनेट अगर नहीं चल रहा तभी तो ट्रेनिंग की आपको सबसे ज़्यादा जरूवत है और उस ट्रेनिंग में बताई गई बातों को फॉलो करना जरूरी है आप सिर्फ मिटिंग अटेन कर रहें कल आपके साथ सेक्रों मिटिंग में आएंगे जैसे कि हमारे सीनियरों के साथ हुआ दोस्तों इसी प्रकास से आप अपने टीम वालों को जवाब देकर उनका दिल जीत सकते हैं अगर आप मेरी बातों से सहमय था तो वीडियो को लाइक करें और अ जादा से जादा इस वीडियो को टीम में सेयर करें धन्यवाद